अब तक दो आजाद महिलाएं बनी हैं विधायक। नमस्कार, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं एन वन हरियाणा। हरियाणा के राजनीतिक इतिहास में उन्नीस से लेके 2019 तक कुल 13 सामान्य विधानसभा चुनाव हुए हैं। वैसे चुनाव दर चुनाव विभिन्न राजनीतिक दलों से महिलाएं विधायक बनती रही हैं। उन्नीस के चुनाव में 8 महिलाओं ने चुनाव लड़ा, इनमें से 4 विधायक बनने में सफल रही। और उन्नीस सौ अड़सठ में 12 महिला उम्मीदवारों में 1972 में 13 में से 4, 1977 में 20 में से 4, 1982 में 27 में से 7, 1987 में 35 में से 5 और 1991 में 41 में से 6, 1996 में 17 में से 4 और साल 2000 में 49 में से 4, 20005 में 60 में से 11, 2009 में 69 में से 9, 2014 में सर्वाधिक 13 महिलाएं विधानसभा में पहुंची। 2014 में भाजपा की सरकार में सोनीपत से विधायक कविता जैन को मंत्री बनाया। बड़खल की विधायक सीमा त्रिखा को संसदीय सचिव व अटेली की विधायक संतोष यादव को हरियाणा विधानसभा का डिप्टी स्पीकर बनाया गया। 55 वर्ष में दो महिलाएं बनी आजाद विधायक। जी हां, हरियाणा के प्रत्येक चुनाव में आजाद उम्मीदवार विधायक बनते रहे हैं, पर अब तक हरियाणा में हुए 13 चुनाव में दो ही ऐसे मौके आए हैं जब आजाद विधायक के रूप में महिलाएं विधानसभा में पहुंचने में सफल रही हैं। उन्नीस सौ बयासी में बल्लभगढ़ सीट से शारदा रानी आजाद विधायक चुनी गई। इससे पहले शारदा इसी सीट से कई बार कांग्रेस की विधायक चुनी गई थी। इसी तरह से उन्नीस सौ सतासी में चौधरी देवीलाल की जबरदस्त लहर के बीच 27 साल की एक युवती माधवी झज्जर से सीट से निर्दलीय चुनाव जीतने में सफल हुई। कांग्रेस की टिकट न मिलने से आजाद विधायक चुनी गई थी शारदा। गौरतलब है कि हरियाणा में उन्नीस सौ सतासठ से लेकर 2019 तक 13 चुनाव हुए हैं। प्रत्येक चुनाव में आजाद उम्मीदवार का प्रदर्शन ठीक रहा है। एक सौ सतासठ में से 16, उन्नीस सौ अड़सठ में 6, उन्नीस सौ बहत्तर में से 11, 1970 में 7 विधायक चुने गए हैं। पर इन चुनाव में कभी भी कोई महिला आजाद विधायक नहीं चुनी गई। उन्नीस सौ बयासी में पहली बार बल्लभगढ़ सीट से शारदा रानी आजाद विधायक चुनी गई। शारदा रानी ने कराची, लखनऊ, दिल्ली में अपनी तालीम ली। बीए बीएड करने के बाद कुछ समय वकालत की। इसी दौरान सियासत में आ गई। समाज सेवा में भी उनकी काफी रुचि रही थी। यही वजह है कि उन्होंने तिगांव में ग्रामीण कॉलेज और नेहरू कॉलेज की स्थापना की। ब्लॉक समिति की सदस्य से अपने सियासी करियर का आगाज किया। उन्नीस सौ अड़सठ, बहत्तर और सत्तर में कांग्रेस से विधायक चुनी गई। उन्नीस सौ बयासी में कांग्रेस ने टिकट काट दी। शारदा रानी ने आजाद उम्मीदवार के रूप में ताल ठोक दी। बल्लभगढ़ से आजाद उम्मीदवार के रूप में चुनाव जीत भी लिया। बाबू जगजीवन राम की पोती आजाद विधायक बनने में रही थी सफल। जी हां, शारदा रानी के बाद हरियाणा के अब तक के राजनीतिक इतिहास में मेधावी ही दूसरी ऐसी महिला हैं जिन्होंने आजाद उम्मीदवार के रूप में चुनाव जीता। मेधावी कीर्ति प्रसिद्ध राजनेता बाबू जगजीवन राम की पोती थी। उन्नीस सौ सतासी के चुनाव में लोकदल, लोकदल और भाजपा की जबरदस्त लहर थी। दिल्ली से एमए करने के बाद माधवी राजनीति में आ गई। उन्नीस सौ पचासी से उन्नीस सौ छियासी तक वे अखिल भारतीय युवा कांग्रेस की महासचिव रही। इसके बाद कांग्रेस से किनारा कर लिया और इंडिया कांग्रेस नाम से खुद का सियासी दल बना लिया।
उन्नीस सौ सतासी के चुनाव में झज्जर सीट से चुनावी ताल ठोक दी। लोकदल की लहर के बीच ही लोकदल के उम्मीदवार मांगेराम को तेरह हजार वोटों के अंतर से पराजित कर दिया। हालांकि इसके बाद हरियाणा की सियासत से मेधावी ने किनारा सा कर लिया। ये थी हमारी खास रिपोर्ट।